जनपत के जला मुख्यले बेजियो इस्थित बड़ा मैदान परशर में जनपत संबल का पिर्थम इस्थापना दिवस्थ संबल कल की महुस्थप के रूप में जले देकारी डॉक्टर राजन पैशिया की निगरानी में दूमदाम से मनाया जाएगा आपको बताते चलें की 28 सेतंबर 2011 को जनपत संबल का निर्माण हुआ था निर्माण के ही उपलक्ष में 28 सेतंबर से 4 अक्टूबर तक भब कारकरम आयुद किये जाएंगे कारकरम की दिस्तर पर तैयारियां की जा रही है तैयारियों की जानकारी लेने हैतु जलादिकारी डॉक्टर राजनद पहसिया पुलिस अदिक्षक करश्ट कुपार पिस्णोई के साथ कारकरम अस्तल को पहुचे और तैयारियों को लेकर बिचार विपस्द करते हुए तिस साधर देश भी दिये जलादेकारी द्वारा बाहनों की पार्क नेतु इस्तान वी चिन्नित किया गया ताकि किसी को कोई परिशानी नहों हाला कि कारिक्रम की सभी तैयारियां लगवग पूर्ण हो चुकी है जलादेकारी द्वारा बताया गया कि जनपत निर्माड के उपलक्ष में 28 सितंबर से चार अक्टूबर तक भब कारिक्रम आयुद किया जाएंगे घिर रपोर्ट एवी पिंडे नीश अठाई सितंबर 2011 को संभल का निर्मान हुआ था उसी की उपलक्ष में साथ दिविशय महुच्व का है जिन किया जा रहा है इसका नाम संभल विकास उत्सव है और संभल कल की महुच्व है इसमें कुल तीन चोथाई अंग हमारे सरकार की योजना हैं भारत सरकार की और उतरपरदेश शाषन की उन सभी योजना की परदर्शनी लगी होगी विविन परकार की जो स्टेकोल्डर आएंगे उनको उस सम्बंद में विस्तार से जानकारी दी जाएगी और विकास से संबंदित विविन परकार की सम्मेलन होंगे गोस्टियां होंगी पैनल डिसकेशन होंगे जैसे आशा सम्मेलन होगा किसान गोस्टी होगी और स्वास्ते विवाग की विविन योजना की जानकारी दी जाएगी इसी तरह से शिक्षक सम्मेलन होगा और विविन वैचारी गोष्टियां होंगे और बेटी बचाओ, बेटी बढ़ाओ और विशेन सक्ची की थास कारेक्राम होंगे और पी-म सुरेखार योजना और पी-म कुसुम योजना के अंतर करती इसकी शुरुवात होंगे